दोस्तों यहाँ पे देखोगे ये हमारा क्रोम ब्राउज़र है, जैसे इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक लगा है और यहाँ पे पासवर्ड लॉक भी लगा है। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके पास कोई भी motorola कंपनी का फ़ोन है, उस फ़ोन में दोस्तों आप जो है किसी भी एप्लीकेशन पर लॉक लगाना चाहते हो तो कैसे लगाओगे, यही इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली आप दोस्तों अपने फ़ोन की setting को ओपन करते हो तो यहाँ पे नीचे आते हो, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों सिक्योरिटी प्राइवेसी, यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे दोस्तों फिंगरप्रिंट वगैरह लॉक मिलता है, ऐप सिक्योरिटी मिलता है, लेकिन app lock का ऑप्शन मोटो के फ़ोन में, motorola के फ़ोन में आपको देखने को दोस्तों नहीं मिलता है, ठीक है। अब क्या प्रॉब्लम है, मोटो वाले app lock का फीचर नहीं देते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक एप्लीकेशन बताऊंगा जिससे आप app lock करोगे और मैं आपको दिखाऊंगा। कुछ लोग comment करते हैं कि ऐप को कोई भी डिलीट कर देगा तो app lock हट जाएगा, कोई भी डिलीट नहीं कर पाएगा आपकी एप्लीकेशन को जिससे आप app lock करोगे। तो इसके लिए करना क्या है, चलिए मैं आपको फटाफट बताते हैं। आ, तो ये दोस्तों एप्लीकेशन है, उस इसे डाउनलोड कैसे करेंगे अभी बताएंगे। पहले आप समझ लिए app lock कर कैसे करेंगे। इस एप्लीकेशन को ओपन करना है, अलाउ करना है, अपना एक यहाँ पे पासवर्ड बनाना है, ठीक है। अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पे फोर फाइव फोर फाइव हमने डाला, सही किया, फोर फाइव फोर फाइव फिर से डालेंगे दोबारा से, सही करेंगे, ठीक है। अगर आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट भी है तो यस कर सकते हो, फिंगरप्रिंट भी एप्लीकेशन पे लग जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे प्लस का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक करना है और पैकेज इंस्टॉलर को इनेबल करना है। इससे ये होगा इस एप्लीकेशन को बिना आपके परमिशन कोई भी रिमूव नहीं कर पाएगा, डिलीट नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब जिस पे आपको app lock करना है इस प्रकार से दोस्तों आप app lock यहाँ पे कर लीजिएगा, ठीक है। सभी एप्लीकेशन अपने हिसाब से ले लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों नीचे को आइएगा, ठीक है, और यहाँ पे जहाँ पर भी आपको प्ले स्टोर मिलता है ऑन कर लीजिएगा ज़रूर, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों प्लस पे क्लिक करिए, ओके करिए, ठीक है। और यहाँ पे वही एप्लीकेशन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे इनेबल करना है, ओके करना है। और यहाँ पे फिर से वही एप्लीकेशन मिलेगा, क्लिक करना है और फिर से इनेबल करना है और यहाँ पे ओके करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको अलाउ कर लेना है, सक्सेसफुली आपका app lock हो जाएगा। यहाँ से बैक जाएंगे, चलिए आपको हम दिखाते हैं, ठीक है। तो जैसे आ, हमने अमेजोन पे और यहाँ आयुष्मान एप्लीकेशन पे लगाया, यहाँ से बैक जाते हैं और यहाँ पे ये हमारा आयुष्मान ऐप है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे लॉक लगा है। चाहें तो हम अपना फिंगरप्रिंट से भी दोस्तों इस एप्लीकेशन को यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं, यानी ओपन कर सकते हैं। और यहाँ अमेजोन का एप्लीकेशन मिलेगा, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ चाहें तो पासवर्ड से भी हम यहाँ पे खोल सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। जैसे डालेंगे अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं इस एप्लीकेशन को मैं यहाँ पे डिलीट करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ऐप इन्फो पे गया और इंस्टॉल का ऑप्शन है और यहाँ पे देखिए फिंगरप्रिंट मांग रहा है। जब फिंगरप्रिंट या दोस्तों अपना हम यहाँ पे पासवर्ड देंगे तभी ये डिलीट होगा, नहीं तो कोई नहीं कर पाएगा, ठीक है। आप दोस्तों इसे डाउनलोड अगर करना है तो कौन सी है चलिए बता देते हैं। इसके लिए सिंपली आप अपने प्ले स्टोर को ओपन करोगे, यहाँ पर भी फिंगरप्रिंट मांगेगा दोस्तों, ठीक है। इस पर ज़रूर रखिएगा।
तो लॉक जरूर लगा लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सर्च करना है, यहाँ पे लिखना है app lock फिंगरप्रिंट, यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे क्लिक करोगे ये वाला एप्लीकेशन मिलेगा app lock फिंगरप्रिंट, इसे डाउनलोड करिए, फिर app lock करिए दोस्तों।